हेलो फ्रेंड्स, आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं Jumbo Bag Ltd से रिलेटेड। इसके बारे में पूरी ANALYSIS करेंगे, बट हम आगे बढ़ेंगे और जानेंगे इस शेयर से रिलेटेड और बहुत सारी बातें करेंगे। बट हमने लास्ट टाइम एक वीडियो बनाई थी, मैं ज़्यादा यहाँ पर वीडियो बना नहीं पाया, और मैंने यहाँ पर मार्केट का आउटलुक दिया था आपको आपको बताया था कि किस तरीके से मार्केट कितने पॉइंट गिरने के बाद यहाँ पर बाउंस बैक हो सकती है। तो अगर मैं आपको दिखाऊं और आप उस वीडियो को देखना, ओके, लास्ट में आपको आई बटन पे मिल भी जाएगी, और फिर भी आप यहाँ पर देखोगे तो आपको पता चलेगा जो लेवल हमने दिए थे, हमने आपको बताया था कि यहाँ तक ये मार्केट आ सकती है, ठीक है। तो यहाँ पर तक मार्केट I. हमने यहाँ पर निफ्टी के, के अलावा निफ्टी स्मॉल कैप के बारे में बात करी थी कि निफ्टी स्मॉल कैप यहाँ पर जो ये लेवल है, इस लेवल को यहाँ पर टच करेगी, इसके बाद बाउंस बैक करेगी। तो ये देखिए यहाँ पर गिरी और गिर के यहाँ पर दोबारा बाउंस बैक हुई। सेम एज it is हमने यहाँ पर दूसरी मार्केट से रिलेटेड भी बातें करी, ठीक है। हमने यहाँ पर क्रूड ऑयल से बात करी थी, हमने यहाँ पर आ, आ, जो टेन इयर्स बॉन्ड यील्ड है हमने उससे रिलेटेड बातें करी थी, और एग्जैक्टली वही होता हुआ दिखाई दिया। तो it is यहाँ पर कोई प्राउड वाली बात नहीं है, सिंपली ये है कि चीजें किस तरीके से चलती है आपको वो सीखना पड़ेगा। आप किसी भी घबराहट में बेच दोगे तो जिन्होंने बेचना था वो बेच के निकल गए, बट क्या वो खरीद पाए? ओके, आप एक क्वेश्चन पूछिएगा उनसे तो आपको पता चलेगा कि उन्होंने कोई खरीदा ही नहीं, है ना। तो चीजें लॉस में ही उन्होंने बेची और हम उस लॉस के लगभग आधे से ज्यादा तो लॉस कम कवर कर चुके हैं, और जैसे जैसे चीजें यहाँ पर बढ़ेगी तो और कवर करते हुए नजर आएंगे। दूसरी बात अगर हम बात करें तो यहाँ पर थोड़ा सा प्रेशर बनना हुआ नजर आ सकता है, डिपेंड करेगा यू एस मार्केट और बहुत सारी चीजों के ऊपर, ठीक है। तो अभी भी पॉजिटिव नहीं है, बट स्टिल यहाँ पर देखोगे थिंग्स are doing well. आपके पास कौन से स्टॉक्स है वो मैटर करते हैं। अगर आपके पास अच्छे स्टॉक्स है तो अच्छे तरीके से भागेगा, बेकार स्टॉक्स है तो वहां पर आप शायद आ, वो अभी तक रिकवर ना हुए हो और शायद रिकवर भी ना हो। क्यों? क्योंकि जब गिरावट होती है, जब भागते हैं तो गधे घोड़े दोनों भागते हैं, जब गिरता है तो यहाँ पर गधे गिरते हुए नजर आते हैं और वो गिरते ही रहते हैं, ठीक है। घोड़े वहां पर से दोबारा बाउंस बैक दे जाते हैं। तो सबसे पहले बात ये हो गई। तो आज हम जंबो से रिलेटेड बातें करेंगे, बट उससे पहले रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें, चीजों को सीखे, जितना चीजों को सीखेंगे उतना आपके लिए बेहतर रहेगा, ठीक है ना। चीजों को ना एफ एन ओ करने की जरूरत है और ना ही यहाँ पर ट्रेडिंग करने की जरूरत है। सिंपली स्विंग ट्रेड और यहाँ पर मिड टर्म इन्वेस्टमेंट से आप वो वेल्थ क्रिएट कर सकते हो जो यहाँ पर दूसरा कोई नहीं कर सकता। तो हमारे चैनल का नाम I am small cap investor है, स्मॉल कैप से रिलेटेड बातें करते हैं, आज भी स्मॉल कैप से रिलेटेड बातें करेंगे। ओके, चीजें सीखनी है आपको तो double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। बेसिक्स टू एडवांस हमारा एक कोर्स है जहां पर हम टेक्निकल रिसर्च, फंडामेंटल कब लेना है, कब बेचना है, किस तरीके से चीजें यहाँ पर कब कब काम आती है, कौन से शेयर को लेना है, कौन से शेयर को नहीं लेना है, कौन से गधे हैं, कौन से घोड़े हैं, वो हम यहाँ पर बताते हुए नजर आते हैं।
बीस हजार रुपये का कोर्स है। इस कोर्स को करने के आप दुनिया की किसी मार्केट में काम करेगा, हमेशा आपको अच्छा रिजल्ट मिलता हुआ नजर आएगा। थ्री मंथ्स की हैंड होल्डिंग है, strategy use in stock market, online notes, सब चीज मिलता हुआ नजर आएगा। और अगर किसी को वो हमारा WhatsApp group है, अगर आप ज्वाइन करना है तो बारह सौ रुपये पर मंथ देके वहां पर ज्वाइन हो सकते हैं। एज वेल एज अगर किसी को साथ में मिलके काम करना है तो इन्हीं नंबरों पे कांटेक्ट करें, साथ में मिलके यहाँ पर काम करें, तो आपको यहाँ पर पता चलेगा कि हम जो साथ में मिलके आप काम करोगे तो उसका रिजल्ट कुछ अलग ही आता हुआ दिखाई देगा। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। तो हम बात कर रहे हैं जंबो बैग से रिलेटेड। सबसे पहले कंपनी से रिलेटेड बातें कर ले। जैसे बैग लिखा हुआ है तो यहाँ पर आपको पता चलेगा कि ये जो कंपनी है नाइनटीन नाइंटी में यहाँ पर नाइनटीन नाइंटी में इनकॉर्पोरेट हुई थी और यहाँ पर F I B C bags ये बनाती हुई नजर आती है एंड पॉलीमर ट्रेडिंग से रिलेटेड ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है। यहाँ पर इस बैग से यहाँ पर जान सकते हैं कि ये company manufacture flexibility intermediate bulk bags बनाती हुई नजर आती है। Industrial purpose and acts as a Del creator associate cum consignment stockist से रिलेटेड ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है for Indian Oil Corporate Limited. इनके जो बैग है ना, अलग अलग तरीके के ये बैग्स है जो कि अलग अलग तरीके में यहाँ पर काम आता है। इन्हें नॉर्मल बैग से रिलेटेड आप बात मत करिएगा, मत सोचिएगा कि ये नॉर्मल बैग बनाता है। ये जो बैग्स बनाते हुए नजर आते हैं टाइप ए बी अलग अलग तरीके के, जो कि यहाँ पर जो ये बैग है यहाँ पर इनके अंदर जो जो भी चीज स्टोर की जाती है, okay, non non flammable product के रूप में यहाँ पर आप इसे यूज कर सकते हो। ओके, नॉन फ्लेवर और gas present around the bag, वो उससे रिलेटेड यहाँ पर ये काम करता हुआ नजर आता है। To transport flammable product, अगर कोई ऐसा ज्वलनशील प्रोडक्ट है ना आ, उसको यहाँ पर ट्रांसपोर्ट करने के लिए ये बैग काम आते हैं। तो ये कंपनी थोड़ी सी अलग टाइप की कंपनी है, ठीक है ना। इसे नॉर्मल बैग्स मत समझिएगा कि नॉर्मल बैग ये कंपनी बना रही है। ओके, यहाँ पर आप देखिए टाइप ए क्या है, बी क्या है, सी क्या है, डी क्या है, अलग अलग तरीके के बैग बनाती हुई नजर आ रही है। तो मुझे यहाँ पर थोड़ा बहुत चीजें समझ में आ रही है ठीक कि कंपनी का बिजनेस मॉडल क्या है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ठीक है, और यहाँ पर एक बार देख लीजिएगा चीजों को जाके, तो आपको चीजें समझ में आती हुई नजर आएगी। यहाँ पर हम देखें तो छब्बीस करोड़ रुपए की कंपनी है। तो सबसे पहली बात तो माइक्रो कैप शेयर है, रिस्क भर भर के होगा, भर भर के अगर मैं बात कर रहा हूँ तो भर भर के रिस्क होगा। ठीक है, अगर शेयर यहाँ से गिरा तो यहाँ पर शायद ही आ, ये शेयर अब बच पाए, बट अगर भागा तो याद रखिएगा मल्टी बैगर रिटर्न देने के यहाँ पर चांसेस रहेंगे, क्योंकि ये छब्बीस करोड़ वाली कंपनी ऐसी ही होती है। यहाँ पर आप देखोगे कभी शेयर यहाँ पर टॉप किया था इसने पैंसठ सत्तर रुपए के आसपास, चीजें गिरी, कंसोलिडेशन और चीजें निकलती हुई नजर आ रही है। तो मुझे नजर आता है कि यहाँ से एक मूवमेंट आ सकती है, बट किस तरीके से वो मूवमेंट आएगी वो देखेंगे। सोलह का पी है, इंडस्ट्री का पी पच्चीस का है, तो यहाँ पर पी एक्सपेंशन हो सकता है। ठीक है, बट कम पी है ज्यादा पी है उससे कोई मतलब नहीं होता, इस चीज को याद रखिएगा। लोग, बहुत सारे लोग आपको बहकाते रहेंगे कि पी ऐसा होगा तो ऐसा हो जाएगा, वैसा होगा तो वैसा हो जाएगा, ऐसा वैसा कुछ नहीं होता।
आर ओ सी आर ओ ई की बात करें खास नहीं है। डेट की बात करें एक सौ पच्चीस परसेंट का यहाँ पर डेट है, कोई प्लेजिंग नहीं है। चौंतीस रुपए का हाई बनाया है और यहाँ सबसे अच्छी बात है कि उनतालीस रुपए की बुक वैल्यू यहाँ पर नजर आती है, ठीक है ना। तो यहाँ पर अपसाइड नजर आती है। इसके अलावा आप देखोगे शेयर के बारे में तो कंपनी यहाँ पर नंबर प्रेजेंट कर रही है, ठीक है ना। यहाँ पर आप देखोगे इस क्वार्टर के रिजल्ट आए हैं तो सत्ताईस रुपये छियालीस पैसे का यहाँ पर सत्ताईस करोड़ के आसपास का सेल्स हुई है, जो कि ईयरली बेस पे कम नजर आएगी बट क्वार्टरली बेस पे बढ़ती हुई नजर आ रही है यहाँ पर तीन चार क्वार्टर से। एज वेल एज यहाँ पर इनका जो आप प्रॉफिट देखेंगे तो प्रॉफिट यहाँ पर one point seven eight crore rupees के आसपास होता हुआ नजर आया, जो कि अच्छा है। यहाँ पर ई मार्जिन देखोगे, मार्जिन यहाँ पर बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं ईयरली क्वार्टरली बेस पे, और कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो भी बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। तो चीजें क्या है, चीजें यहाँ पर अच्छी नजर आती है। और ईयरली बेस पे देखोगे तो कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है, साइड बेस चलता हुआ नजर आ रहा है। साइड बेस यहाँ पर सेल्स है, तो ऐसी चीजें इस वजह से ये इतना भागा नहीं है। बट अगर टर्न अराउंड कुछ होता है तो शायद ये चीज, ये कंपनी भी निकलती हुई नजर आ सकती है। प्रॉफिट में है, सबसे अच्छी बात ये नजर आती है। इसके अलावा देखेंगे रिजर्व्स है कंपनी के, बट बोरोइंग भी साथ साथ आप देखोगे तो थोड़ी सी ज्यादा है, बयालीस करोड़ रुपीस के आसपास की, तिरेपन लाख रुपीस के आसपास के यहाँ पर इनके वर्किंग प्रोग्रेस में लगे हुए हैं। कैश की बात करें थोड़ा सा यहाँ पर कैश भी पड़ा हुआ है दो करोड़ के आसपास का। और पॉजिटिव बात तो ये है कि कंपनी के पास जो कैश फ्लो है वो पॉजिटिव है, अच्छी बात है। इसके अलावा देखे जाए प्रमोटर्स की होल्डिंग तो बयालीस परसेंट के शेयर प्रमोटर्स के पास है, पब्लिक यहाँ सत्तावन में, बट सत्तावन में भी देखोगे ना बहुत सारे लोगों ने यहाँ पर हिस्सेदारी लेके रख रखी है, ठीक है, और अच्छी खासी हिस्सेदारी यहाँ पर ले रखे रख रखी है, इस चीज को याद रखिएगा। बात करें और चीजों की तो यहाँ पर बाइंग सेलिंग चलती रहती है, जैसे कि आपको यहाँ पर पता ही है। अब बात करते हैं यहाँ पर चार्ट से रिलेटेड कि यहाँ पर चार्ट पे क्या हो रहा है, ठीक है। बट उससे पहले आपसे हमेशा की तरह रिक्वेस्ट करूंगा कि आप बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, ओके, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को सीखना है, सीखने के लिए बताया गया है और चीज़ों को सीखना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। और कोर्स करके सीखे या फिर यहाँ पर वीडियो देख के सीखे। कोर्स करेंगे तो बारीकियां सीखने को मिलेगी और बड़ा सस्ता कोर्स है जहाँ पर आपको इमेंस नॉलेज मिलती हुई नजर आएगी, बहुत सारी नॉलेज मिलती हुई नजर आएगी, इसमें कोई दोहराए वाली बात नहीं है। शेयर की बात करें, शेयर यहाँ पर स्टेज टू में चलता हुआ नजर आ रहा है, काफी अच्छा नजर आता है। यहाँ पर आप देखोगे तो ये शेयर एक ब्रेकआउट देता हुआ भी नजर आ रहा है, ठीक है। अगर कोई लेना चाहता है, ठीक है, तो आप ले सकते हैं, कोई परेशानी नहीं है, ठीक है। अपने बट फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना और एक रिस्क को यहाँ पर फॉलो करिएगा। क्या देखिए, कम से कम ये आपको एक छोटे स्टॉप लॉस की बात करूँ तो इकतीस रुपए, ठीक है, यहाँ पर इकतीस तीस रुपए के आसपास का, तीस रुपए अस्सी पैसे के आसपास का स्टॉप लॉस लगाइएगा। और एक थोड़ा सा बड़ा और अगर कर सकते हो तो लगभग उनतीस रुपए तैतालीस पैसे के आसपास का स्टॉप लॉस लगाइएगा, जो कि आपकी रिस्क कितनी यहाँ पर बनती हुई नजर आई अगर मैं लेता हूँ तो सात परसेंट के आसपास की आपकी रिस्क है। बट इसके अगेंस्ट में जब यहाँ पर आपका प्रॉफिट बनेगा तो कितना प्रॉफिट बन सकता है तो वो मैं आपको बता देता हूँ, तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पर एक कप और यहाँ पर एक हैंडल, ओके, और उसका शायद ब्रेकआउट होता हुआ नजर आ रहा है। और इसके बेसिस पे अगर मैं यहाँ पर टारगेट निकालूं तो आपको यहाँ पर चीजें समझ में आएगी कि लगभग लगभग ये जो शेयर है, ठीक है ना, आपको अच्छे खासे रिटर्न यहाँ पर कम टाइम में देता हुआ नजर आ सकता है। लगभग लगभग छियालीस रुपए तक ये शेयर जा सकता है। तो सात परसेंट की रिस्क है, छियालीस परसेंट का यहाँ पर प्रॉफिट है। तो ये आपको देखना है, क्या मेरे पास है नहीं है, क्या मैं इसके बारे में सोच रहा हूँ? बिल्कुल नहीं सोच रहा हूँ। क्यों नहीं सोच रहा हूँ? क्योंकि ऑलरेडी मेरे पास इससे भी बेहतरीन यहाँ पर शेयर ऑलरेडी मेरे पोर्टफोलियो में एडेड है, ठीक है। तो चीजें अच्छी नजर आती है, यहाँ से एक शार्प यहाँ पर बाउंस बैक आ सकता है। एज वेल एज अगर हम वीकली चार्ट पर जाए तो आपको पता चलेगा कि इसका जो ऑल टाइम हाई था वो था ये अठहत्तर। तो अगर ये अठहत्तर रुपीज तक जाता है तो आपके लगभग एक सौ पचास परसेंट के आसपास के रिटर्न बनते हुए नजर आते हैं। तो चॉइस is yours कि आपको यहाँ पर क्या करना है क्या नहीं करना है। मेरा काम है आपको सिखाना, मेरा काम है यहाँ पर आपके लिए कुछ चीजें नि-, निकाल के लाना, और वो ही मैं आपके लिए हमेशा लाता रहता हूँ, कोशिश करता रहता हूँ, ठीक है, कि मैं आपको थोड़ा बहुत ज्ञान दे सकूँ, थोड़ा बहुत यहाँ पर सिखा सकूँ जो मेरे पास है। बाकी आप यहाँ पर किस तरीके से बिहेव करेंगे वो आपकी मर्जी है। तो बाइंग सेलिंग की यहाँ पर रिकमेंडेशन नहीं है। चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट करिएगा, लाइक कमेंट शेयर करिएगा। इन नंबरों को नोट कर लीजिए, कोर्स करिए, सीखिए। WhatsApp group का है, WhatsApp group में ऐड हुई है, और अगर साथ में यहाँ पर काम करना चाहते हैं तो इन नंबरों पे कांटेक्ट करिए। ओके, बात करके देखिए, बात करने का कोई पैसा नहीं है, सिंपली यहाँ पर चीजें आपको समझ में आएगी तो हम यहाँ पर आगे बढ़ सकते हैं। So thank you so much, God bless.